इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे न्यूरल नेटवर्क का आर्किटेक्चर। आर्किटेक्चर क्या होता है? किसी भी चीज़ की स्ट्रक्चर या किसी भी चीज़ की जो ग्रे स्ट्रक्चर आप बोल देते हैं उसको हम आर्किटेक्चर बोल सकते हैं कि आर्किटेक्चर क्या होता है। बेसिकली आपका एक न्यूरल नेटवर्क है, न्यूरल नेटवर्क बना कैसे है, कैसे ईंटों की तहें लगाई गई हैं या न्यूरॉन्स की तहें लगाई गई हैं, कैसे कनेक्शन बिल्ड हुआ है और क्या इसकी इनपुट प्लस आउटपुट है, इसके बारे में हम स्टडी करने वाले हैं। तो मैं सीधा आपको अपनी स्क्रीन पर ले जाता हूँ। ये आपके पास यहाँ पे न्यूरल नेटवर्क की आर्किटेक्चर आपके सामने मौजूद है। न्यूरल नेटवर्क अगर आप सिंपल बात करें तो इसे आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क बोला जाता है, स्टैंडर्ड न्यूरल नेटवर्क भी बोला जाता है, सिंपल न्यूरल नेटवर्क भी इसे अक्सर लोग कह देते हैं, बट इट डिपेंड्स कि आप कितनी हिडन लेयर्स को यूज़ कर रहे हैं। तो आपके पास इनपुट लेयर्स होती हैं जो मैंने पहले आपको कंपोनेंट्स में बताया, फिर आपके पास है हिडन लेयर्स। हिडन लेयर वन भी हो सकती है, टू भी हो सकती है, तीन भी, चार भी, दस भी, पंद्रह भी, सौ भी हो सकते हैं, it's up to you. So usually you use hidden layers here, hidden layer की तह वन, हिडन लेयर की तह टू। तो आप देखें कि ये नोड्स हैं, एक दो तीन नोड्स हैं, इनको जब स्टैक किया गया तो ये इनकी एक लेयर बन गई है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे गौर करें तो ये भी नोड्स की लेयर्स हैं, न्यूरॉन्स की लेयर है ये भी। तो जो पहली लेयर है इसको इनपुट लेयर बोला जाता है, आखिरी को आउटपुट, और उनके बीच वालियों को हम हिडन लेयर्स बोलते हैं। ये कॉन्सेप्ट अपने माइंड में रखिएगा। ये सिंपल आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क है जो रिग्रेशन के टास्क के लिए या क्लासिफिकेशन के टास्क के लिए रेक्टेंगुलर डेटा पे बहुत अच्छा काम करते हैं। सॉरी फॉर दैट। ये है कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क या सी एन एन। इसके अंदर आप देख सकते हैं एक इमेज होती है, इमेज के पिक्सल्स को मैट्रिक्स की फॉर्म में हम रीड आउट करते हैं। वो मैट्रिक्स की फॉर्म के अंदर रीड आउट करने के बाद हम उसको वन डायमेंशनल अरे के अंदर ले आते हैं और ये सारे का सारा होता है मैट्रिक्स की प्रोडक्ट फॉर्मेशन के साथ। कर्नल इसमें यूज़ किए जाते हैं और हम मैट्रिक्स को मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, कर्नल्स के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, जिससे डायमेंशन जो है वो रिड्यूस होती जाती है। और ये मैंने मैथमेटिक्स के अंदर ये चीज़ पे बड़ा जोर दिया था। एंड नाउ आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे मैथमेटिक्स के लेक्चर नहीं लिए तो प्लीज़ हमारा छः माह का जो कोर्स है उसमें मैथमेटिक्स का पार्ट होगा, उस पर ज़रूर फोकस कीजिएगा if you want to learn image analysis, और इमेज एनालिसिस को समझ के इमेज क्लासिफिकेशन के ऊपर जाने जाना चाहते हैं आप। फिर आता है जनाब रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क, जिसको हम आर एन एन बोलते हैं। आर एन एन के अंदर आप बेसिकली अपनी हर एक एन एल पी या टाइम सीरीज के डेटा को डील करते हैं। तो एन एल पी क्या होता है, आपका कोई भी टेक्स्ट, तो टेक्स्ट में दिस इज माई बुक, इसके अंदर एक सीक्वेंस है, डिफाइंड सीक्वेंस है। दिस जो है सबसे पहले आ रहा है, इज उससे बाद में, ए बाद में, और सॉरी माई बाद में, और उसके एंड पे बुक आ रहा है। तो आप ये नहीं कर सकते कि बुक को पहले ले आएं, दिस को एंड पे ले जाएं, बुक इज दिस माई, ऐसे तो नहीं ना कर सकते। तो ऐसे करेंगे तो आपका काम खराब हो जाएगा, ठीक है, प्रोग्राम जो है वो खराब हो जाएगा। आर एन एन क्या है? आर एन एन वो इस मेमोरी को भी साथ में स्टोर करता है जहां पे कोई चीज आ रही है, ठीक है, और इसी वजह से इसे आर एन एन बोला जाता है। तो तीन बेसिक स्ट्रक्चर्स मैंने आपको बता दिए हैं। पहली आपकी आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क की आर्किटेक्चर है, सेकंड कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क की है, third one is from R N N यानी कि रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क की। यही नहीं, अभी आपको एक और चीज़ मैं दिखाता हूँ कि आपके पास यहाँ पे single layer versus multi layer neural network भी होता है।
जब आपके पास एक इनपुट लेयर हो और एक आउटपुट लेयर हो, इसको बोला जाता है सिंगल लेयर न्यूरल नेटवर्क या नेटवर्क, ठीक है। ये 1994 का पेपर है और 1994 के इस पेपर के अंदर अगर आप इस इमेज का स्क्रीनशॉट लेंगे, गूगल पे रिवर्स इमेज सर्च लगाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस पेपर का ये पार्ट है। आप वो काम कर सकते हैं क्योंकि आपको ये इन टूल्स का भी यूज़ आना चाहिए। मल्टी लेयर नेटवर्क क्या होता है कि आप एक न्यूरल नेटवर्क है आपके पास, इस तरीके से एक लेयर है इनपुट लेयर, फिर बीच में हिडन लेयर है, फिर आपके पास आउटपुट लेयर है, ठीक है। तो सिंगल लेयर ये वाला, ये मल्टी लेयर नेटवर्क है। मल्टी लेयर के अंदर हिडन लेयर्स भी होंगी, सिंगल लेयर के अंदर हिडन लेयर्स नहीं होंगी, सिंपल वेट्स एंड बाइसेस आपकी आउटपुट लेयर में डायरेक्टली चली जाएंगी। हिडन लेयर्स हैं जहां पे आप एक्टिवेशन फंक्शंस वगैरह भी यूज करते हैं और आउटपुट लेयर के अंदर भी we will see that. So this is all about single layer and multi layer neural network and we will see इंशाल्लाह कि इनमें फ़र्क क्या होता है। आर्किटेक्चर आपको समझ आ गई। Now in next lecture I will tell you कि सिंगल लेयर और मल्टी लेयर में कौन कौन से डिफरेंसेस हैं and how can we highlight these differences. अब आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि यहाँ तक जितना भी आपने लेक्चर मेरे से देखा है या हमने अभी पढ़ा है, इसके बारे में ज़रूर देखें और इसको एक दफ़ा स्टडी ज़रूर करें जब हम इस लेक्चर को फिनिश करेंगे। ये ना कीजिएगा कि आपने लेक्चर सुन लिया एंड that's it, ठीक है जी।